Hello friends, this is Pavan Choudhary और इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश में अभी कौन क्या है या Who's who के बारे में। 2021 में आपकी MPPSC 25 ऑफ जुलाई की exam के लिए किस पद पे मध्य प्रदेश में कौन है, इसके बारे में एक बहुत ही शॉर्ट वीडियो के अंदर हम जानेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं मध्य प्रदेश के नए गवर्नर की, श्री मंगूभाई छगनलाई छगनभाई पटेल, जो मध्य प्रदेश के नए गवर्नर बने हैं, थर्टीथ गवर्नर, तीसवें गवर्नर मध्य प्रदेश के हैं। उसके बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री आप सभी जानते हैं, चीफ मिनिस्टर Shivraj singh chauhan हैं, लंबे समय से मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। उसके बाद अगले पद की बात करें तो chief justice of MP high court, Madhya Pradesh high court के मुख्य न्यायाधीश ऑनरेबल श्री जस्टिस मोहम्मद रफीक हैं, मध्य प्रदेश के चीफ जस्टिस हैं। उसके बाद विधानसभा के जो स्पीकर हैं Girish gautam, ये मध्य प्रदेश विधानसभा के अभी के समय में वर्तमान में स्पीकर हैं। उसके बाद विधानसभा के डिप्टी स्पीकर का जो पद है अभी के समय पे खाली है और लास्ट जो अपॉइंटमेंट हुआ था वो हुआ था हिना लिखीराम करवे का, जो लास्ट ईयर 2020 में उन्होंने अपना पद जो है वो त्याग दिया। और याद रखिएगा, she was the first woman deputy speaker of the Madhya Pradesh, Madhya Pradesh की पहली महिला उपसभापति या उप स्पीकर या आपके डिप्टी स्पीकर के पद के ऊपर उन्होंने आपको काम किया। एक साल में इनको इस्तीफा देना पड़ा। ओके, उसके बाद chief minister of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh के chief secretary, sorry chief secretary या मुख्य सचिव हम हिंदी में बोलते हैं, Iqbal Singh bais हैं। मध्य प्रदेश के अंदर आपके जो एडमिनिस्ट्रेटिव हेड या प्रशासनिक प्रमुख होते हैं किसी भी राज्य के अंदर, किसी भी स्टेट के अंदर, इनके बराबर अगर हम केंद्र सरकार में देखेंगे तो केंद्र सरकार के अंदर कैबिनेट सेक्रेटरी होते हैं और राज्य के अंदर चीफ सेक्रेटरी होते हैं Iqbal Singh bais, जिनको आप हिंदी में मुख्य सचिव कहते हैं। अभी ये इस पद पे आसीन हैं 2020 से। उसके बाद विपक्ष के नेता, लीडर ऑफ ऑपोजिशन, पूर्व मुख्यमंत्री और मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से कई बार सांसद रहे Kamalnath जी हैं, ये मध्य प्रदेश के अभी विपक्ष के नेता, ये लीडर ऑफ अपोजिशन है। उसके बाद एडवोकेट जनरल या महाअधिवक्ता, कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 165 के अंतर्गत इनका अपॉइंटमेंट होता है। Purushendra Kaurav हैं, मध्य प्रदेश के महाअधिवक्ता हैं। मध्य प्रदेश के सभी केस जो भी स्टेट गवर्नमेंट के केसेस होते हैं उन केसेस की सुनवाई के अंदर मध्य प्रदेश सरकार की पैरवी करते हैं और सरकार के एक तरीके से आपके बोल सकते हैं कि सरकार के एक वकील होते हैं या एक लीगल एडवाइजर होते हैं गवर्नमेंट के, एडवोकेट जनरल या महाअधिवक्ता। अगली पोस्ट है स्टेट इलेक्शन कमिश्नर या राज्य आपका चुनाव आयोग। राज्य चुनाव आयोग के जो हेड हैं Basant Pratap Singh है। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग मध्य प्रदेश के अंदर या सभी राज्यों के अंदर स्टेट इलेक्शन कमिश्नर अलग से बनाया जाएगा और उसमें मध्य प्रदेश में Basant Pratap Singh है। उसके बाद स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर मध्य प्रदेश के सूचना आयुक्त हैं Arvind Kumar shukla हैं। RTI right to information act 2005, सूचना का अधिकार 2005 के अंतर्गत ये पद क्रिएट किया गया है। केंद्र और राज्य दोनों लेवल पे आपके इंफॉर्मेशन कमिश्नर या मुख्य आयुक्त होते हैं, ये मध्य प्रदेश के चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं। उसके बाद DGP of the MP police, Madhya Pradesh police के director general of police Vivek Johri ji हैं, जो अभी डीजीपी हैं मध्य प्रदेश पुलिस के। उसके बाद लोकायुक्त है मध्य प्रदेश के N K Gupta, Narendra Kumar Gupta हैं जो मध्य प्रदेश के लोकायुक्त हैं। जस्टिस N K Gupta जो करप्शन वगैरह के केसेस या इस प्रकार से इन केसेस की यहाँ पे जांच करते हैं, और साथ ही वहाँ पर बेसिकली इनका काम रेट्स वगैरह मार के जो करप्शन के केसेस है स्टेट गवर्नमेंट के अधिकारियों या कर्मचारियों के, उनको यहाँ पर आपको पकड़ना है। उसके बाद लोक सेवा आयोग के चेयरमैन जो हैं Rajesh Lal Mehra हैं, ये एक्टिंग चेयरमैन हैं। एक्टिंग चेयरमैन मतलब कार्यवाहक हैं, क्योंकि इसके जो भास्कर चौबे का जब रिटायरमेंट हुआ उसका कोई भी परमानेंट मेंबर यहाँ पे, कोई भी परमानेंट व्यक्ति जो है उसको परमानेंट चेयरमैन के रूप में अपॉइंट नहीं किया गया, तो ये एक्टिंग चेयरमैन है, कार्यवाहक आपके अध्यक्ष हैं। उसके बाद chairman of the fifth finance commission, पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष Himmat Kothari हैं। चौथे और पांचवें दोनों के जो कमीशन के हेड हैं वो Himmat Kothari हैं, जाने माने पॉलिटिशियन हैं Himmat Kothari. पांचवें वित्त आयोग की रिपोर्ट ऑलरेडी ये सबमिट कर चुके हैं। ओके, उसके बाद नेशनल आपके MP human right commission, Madhya Pradesh आपका जो मानव अधिकार आयोग है उसके चेयरमैन हैं Narendra Kumar Jain, एन के जैन, जो ह्यूमन राइट कमीशन या मानव अधिकार आयोग आपका ह्यूमन राइट एक्ट 1993 के अंतर्गत ये पद सृजित किया गया है। राज्य और केंद्र दोनों जगह इस प्रकार से ह्यूमन राइट कमीशन के हेड होते हैं। उसके बाद स्टेट वुमेन कमीशन, वैसे ये पोस्ट अभी खाली है और लास्ट जो अपॉइंटमेंट हुआ था Shobha Ojha का हुआ था, लेकिन जब Shivraj singh chauhan की सरकार बनी 2020 में तो इन पद को इनको यहाँ से उनके पद से हटा दिया गया था। तो अब याद रखिएगा लास्ट जो अपॉइंटमेंट था वो आपके स्टेट वुमेन कमीशन में Shobha Ojha का था, जो इंदौर की कांग्रेस की जानी मानी पॉलिटिशियन है। ओके, उसके बाद अभी पोस्ट खाली है। अगर exam में आ भी जाए क्वेश्चन कि वुमेन कमीशन के चेयरमैन कौन है, अगर वहाँ पे Shobha Ojha का ऑप्शन होता है तो आप Shobha Ojha लगा के आइएगा, क्योंकि उसके बाद जैसा आपको बताया मैंने कि पद खाली हो चुका है अभी, तो डेफिनेटली वो क्वेश्चन गलत होगा। लेकिन अगर क्वेश्चन आता है तो आप Shobha Ojha लगा के आ सकते हैं अगर ऑप्शन होता है तो। चलिए, उसके बाद मध्य प्रदेश आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल या आपका आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल के जो हेड हैं एम के मुदगल हैं। आर्बिट्रेशन के लिए ये अपॉइंट अपॉइंटमेंट किया जाता है, प्राधिकरण आप बोल सकते हैं। तो आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल है, जैसे सेंट्रल अपीलेट ट्रिब्यूनल होता है उसी प्रकार से स्टेट अपीलेट ट्रिब्यूनल होता है, जस्टिस एम के मुदगल है। ठीक है, उसके बाद MP state schedule tribe commission या अनुसूचित जा, जाति आयोग जो है, जनजाति आयोग है, मिस्टर राजेंद्र सिंह राजूखेड़ी हैं। इनको भी बता दूं कि इनका पद भी समाप्त हो चुका है, लेकिन उसके बारे में कोई एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि इनको पद आसीन करने से मना कर दिया था Shivraj singh chauhan के पद के ऊपर बैठने के बाद। तो आप शेड्यूल ट्राइब कमीशन में राजेंद्र सिंह राजूखेड़ी याद रखिएगा। सेम बात यहाँ पर स्टेट शेड्यूल कास्ट कमीशन है या अनुसूचित जाति आयोग है, तो जाति आयोग का जो पोस्ट है ये अभी खाली है और लास्ट अपॉइंटमेंट हुआ था Anand Ahirvar का, जब Shivraj singh chauhan मुख्यमंत्री बने तो उसके बाद ये जब अपने ऑफिस अगले दिन गए तो इनके ऑफिस में ताला लगा दिया गया और उनको ऑफिस में बैठने का परमिशन नहीं दिया गया था। काफ़ी बड़ा इशू बना था उस समय पे। तो Anand Ahirvar है लास्ट अपॉइंटमेंट है, बाकी पोस्ट अभी खाली है। फिर एमपी बैकवर्ड क्लास कमीशन है, J. P. Dhanopia हैं, ये अभी पद पे हैं, मध्य प्रदेश आपके पिछड़ा वर्ग आयोग के चेयरमैन है। याद रखिएगा एससी कमीशन, एसटी कमीशन और ओबीसी कमीशन, इन सभी कमीशन के लिए मध्य प्रदेश में अलग से कानून बना है और उस कानून के अकॉर्डिंग इनको एस्टेब्लिश किया गया है। इनका कोई भी संबंध जो है केंद्र के अंदर जो आर्टिकल तीन सौ अड़तीस, तीन सौ अड़तीस ए, तीन सौ अड़तीस बी से कोई संबंध इनका नहीं है, इंडिपेंडेंट यहाँ पर आपको अपॉइंट किए गए हैं। फिर Madhya Pradesh real estate regulatory authority, MP RERA authority, या ये इनका बेसिकली काम होता है कि जो रियल एस्टेट रेगुलेशन है या फिर आपके जो भी ज़मीन की खरीदी बिक्री या फिर आपके जो कॉलोनाई जो कॉलोनीज वगैरह हैं उनके अंदर घरों की खरीदी बिक्री से संबंधित जो नियम है ये बनाते हैं और जो बायर्स हैं, खरीदने वाले हैं या बेचने वाले हैं, उनके राइट्स का यहाँ पर आपको ध्यान रखते हैं। तो उनके जो चेयरमैन है मिस्टर A.P. Shrivastav है और याद रखिएगा इसके पहले एंथनी डिसूजा एंथनी डिसूजा थे जो अभी अभी यहाँ पर उनका पद समाप्त हुआ है। तो A.P. Shrivastav एमपी रेरा के यहाँ पर आपको अभी के समय पे आपको हेड है। फिर chairman MP state minority commission, Madhya Pradesh आपका अल्पसंख्यक आयोग, मिस्टर नियाज मोहम्मद है, ये नियाज मोहम्मद उसके एमपी स्टेट माइनॉरिटी या राज्य मानव आपका अल्पसंख्यक आयोग के प्रमुख हैं। उसके बाद अगला पद है डायरेक्टर एपेक्स बैंक, तो नरेश पाल सिंह हैं, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं और इनको एपेक्स बैंक का, एपेक्स बैंक मध्य प्रदेश के अंदर जितनी भी कोऑपरेटिव बैंक्स होती हैं, सहकारी बैंक होती है, उन सभी सहकारी बैंक की प्रमुख बैंक होती है and he was appointed as a chairman of the director of the Apex Bank, Naresh Pal Singh. उसके बाद principal secretary of the MP Vidhan Sabha, जिस प्रकार से लोकसभा या राज्यसभा के अंदर सेक्रेटेरिएट होता है, सचिवालय होता है, वहां पर उनके सेक्रेटरी होते हैं, उसी प्रकार से राज्य के अंदर भी विधानसभा के प्रिंसिपल सेक्रेटरी होते हैं। तो कौन है? अवधेश प्रताप सिंह है, जो मध्य प्रदेश विधानसभा के प्रमुख सचिव हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, ये याद रखिएगा। फिर मध्य प्रदेश के होम मिनिस्टर या गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, जाने माने पॉलिटिशियन है मध्य प्रदेश के, और मध्य प्रदेश के फाइनेंस मिनिस्टर या वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा जी हैं, जिन्होंने अभी रिसेंटली बजट जो है, बजट को यहाँ पे प्रेजेंट किया था। तो ये मध्य प्रदेश के कुछ इंपॉर्टेंट पोस्ट हैं। उसके अलावा कई सारे कोर्सेज मेरे Unacademy पर चल रहे हैं, जिसके अंदर प्री के तो कोर्स कोर्स ऑलमोस्ट हो चुके हैं, लेकिन प्री के अलावा मेंस के जो कोर्सेज हैं इसके अंदर पेपर वन, टू और थ्री, इनके कोर्सेज अभी रनिंग पे हैं, इनको आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको नीचे दिया गया है। अब Unacademy पर अगर आप प्लस Subscription अगर ज्वाइन करते हैं तो कई सारा बेनिफिट आपको प्लस Subscription के साथ में मिलेगा। आपको पीडीएफ नोट्स और कई सारी दूसरे मॉक टेस्ट वगैरह कई सारी चीज़ें आपको मिलेगी। बैच कोर्सेज हैं, इंडिविजुअल कोर्सेज हैं, आंसर राइटिंग हम लोग करवाते हैं। साथ ही आपका Unacademy स्कॉलरशिप असेसमेंट टेस्ट है, जिसके अंदर आप अगर टॉप थ्री में आते हैं तो you get the fifty percent discount on the plus subscription और फोर से हंड्रेड रैंक के बीच में पच्चीस परसेंट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। साथ ही T twenty series, M P G के ब्रह्मास्त्र सीरीज, गुरु मार्गदर्शन सीरीज, एमपीपीएससी आपका विजय पथ सीरीज, उसके बाद आठ महीने का एक फाउंडेशन बैच अभी शुरू हुआ है, इक्कीस तारीख को शुरू होने वाला है। पंद्रह तारीख से आठ महीने का एक English medium foundation batch already start हो चुका है। एनसीईआरटी सीरीज चल रही है, एमपीपीएससी व्यापम का एक दो साल का एक कोर्स, लॉन्ग कोर्स चल रहा है। जुलाई के अंदर कई सारे उन्नीस, इक्कीस और बाईस में कई सारे कोर्सेज अभी यहाँ पर आपको लॉन्च हुए हैं, जिसमें आठ महीने का फाउंडेशन कोर्स और हिंदी और इंग्लिश मीडियम के कोर्सेज हैं। साथ ही अनअकैडमी का जो प्राइस है वो बहुत ही जल्दी बढ़ने वाला है। इसके पहले प्राइस बढ़े, आप प्लस Subscription परचेज कर लीजिए और प्लस Subscription परचेज करने के लिए आपको यूज़ करना है मेरा code Pawan live, and if you are using this code you will get ten percent discount on the plus classes. और उसी के साथ में अनअकैडमी का जो Subscription का प्राइस भी बढ़ने वाला है। साथ ही अभी अगर आप प्लस Subscription लेते हैं तो दस परसेंट आप, आपको एडिशनल डिस्काउंट के साथ में एक साल के Subscription पे आपको दो महीने एक्स्ट्रा Subscription और दो साल के Subscription पे तीन महीने का एक्स्ट्रा Subscription आपको प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही लाइव क्विज और कई सारे दूसरे ऑफर्स जो हैं वो आपको अनअकैडमी पर अवेलेबल है। तो अभी जाइए और पवन लाइव कोड यूज़ करके प्लस Subscription परचेज कीजिए। Thank you.